अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel HP home kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक मज़ेदार सी ragda की recipe. इसे आप इफ्तार के लिए 10 मिनट में बना के रेडी कर लेंगे और इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है। इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कटोरी वटाने। वटानों को मैंने चार से पाँच घंटे भिगो के रखा था। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का आलू इस तरह से स्मॉल पीसेस में कट करके, एक मीडियम साइज़ का टमाटर और एक मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से चॉप करके ऐड कर देंगे। आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। नमक ऐड कर देते हैं एज़ पर टेस्ट। अब यहाँ पर मैंने इसमें दो ग्लास पानी ऐड कर दिया है। मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को अच्छे से। अब हम कुकर का ढक्कन लगा के इसकी तीन सीटियाँ लेंगे। तीन सीटियों में हमारा ragda जो है वो अच्छी तरह से गल जाएगा। तो यहाँ पर प्रेशर अच्छी तरह रिलीज़ हो गया है, चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा ragda और आलू भी अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसे बघार लेंगे। तो यहाँ पर बघार के लिए मैंने कढ़ाई में एक चम्मच कुकिंग ऑयल गरम कर लिया है। थोड़ा सा ज़ीरा हम इसमें ऐड कर लेंगे और ragda हम इसमें ऐड कर देते हैं। अब ऊपर से हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हरी चटनी का ऐड करेंगे। हरी चटनी की रेसिपी आपको ऊपर दिए हुए आई बटन पे मिल जाएगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और इसे चार से पाँच मिनट अच्छे से पकने देंगे इसी तरह। अब हम इसमें मैजिक मसाला का ऐड कर देते हैं। इसकी रेसिपी भी मैंने आपसे पहले ही शेयर की है, ऊपर दिए हुए आई बटन पे इसकी रेसिपी भी आपको मिल जाएगी। हरा धनिया इस पे छिड़क देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा परफेक्टली ragda बनके तैयार है। बहुत ही मज़े का इस तरह का ragda बनता है और झटपट से बनके रेडी हो जाता है। तो इफ्तार में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। सर्व करेंगे इसे हम। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना ज़बरदस्त लग रहा है हमारा ragda. जितना ये दिखने में लग रहा है ज़बरदस्त, उतना ही खाने में भी इसका टेस्ट अच्छा रहता है। ऊपर से हम इसे इमली की खट्टी मीठी चटनी से गार्निश करेंगे। थोड़ी सी प्याज और हरे धनिए से इसे गार्निश कर लेते हैं।
साथ ही में यहाँ पर थोड़ा सा मैजिक मसाला हम इस पर छिड़क लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा चटपटा aasan sa ragda बन के रेडी है। दस मिनट में बन के ये रेडी हो जाएगा आपका इफ्तार के लिए। तो इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा मेरे चैनल को। अपने फ्रेंड्स में मेरी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.